ओम श्री अनंत कोटी ब्रह्माण नायक राजा धिराज योगी राज पार ब्रह्म श्री सचिदा अनंद समर्सत गुरू साइनात महराज की जय हो हे प्रिये भक्त गणों आज श्री साइंस चत्र का अध्याए 21 का पठन होगा हे गुरुवर हे साइं सभी बच्चों पर अपना आशिर्वाद देकर फलीबूत करें कि ये अध्याए सभी के चित्त में उतरें सभी को इसका लाब हो ओम साइराम आईए शुरू करते हैं अध्याए 21 जिसमें पहले है श्री विह एच ठाकुर दूसरा श्री अनंत्राव पाटड कर और तीसरा पंधरपुर के वकील की कथाएं इस अध्याए में हिमाडपंत ने श्री विनायक हरिश्चंद्र ठाकुर बीए श्री अनंत्राव पाटड कर पूरे निवासी तथा पंधरपुर के एक वकील की कथाओं का वरनन किया है ये सब कथाएं अती मनोरंजक हैं यदि इनका सारांश मनन पुर्वक ग्रहन कर इने आचरण में लाया जाए तो अध्यात्मिक पत पर पाठक गण अवश्य अग्रसर होंगे आये प्रार्म करते हैं यह एक साधारन सा नियम है कि गत जन्मों के शुब कर्मों के फलसरोब ही हमें संतों का सानिध्धे और उनकी कृपा प्राप्त होती है उधारनार्थ हिमाटपंथ स्वयम अपनी घटना प्रस्तुत करते हैं वे अनेक वर्षों तक बंबई के उपनगर बांदरा के स्थानिये नायाधीश रहे पीर मौलाना नामक एक मुस्लिम संत भी वही निवास करते थे उनके दर्शनार्थ अनेक हिंदू, पार्सी और अन्य धर्माव लंबी वहां जाया करते थे उनके मुजावर यानी पुजारी ने हिमाटपंथ से भी उनका दर्शन करने के लिए बहुत आग्रहे किया परन्तो किसी ना किसी कारणवश उनकी भेट उनसे ना हो सकी अनेक वर्शों के उपरांत जब उनका शुब काल आया तब वेश्रिडी पहुँचे और बाबा के दर्बार में जाकर स्थाई रूप से सम्मिलित हो गए भागेहिनों को संत समागम की प्राप्ती कैसे हो सकती है केवल वे ही सो भागेशाली हैं जिने ऐसा अवसर प्राप्त हो अब आगे पढ़ते हैं संतो द्वारा लोकशिक्षा संतो द्वारा लोकशिक्षा का कारे चेरकाल से ही इस विश्व में संपादित होता आया है अनेको संत भिन भिन स्थानों पर किसी निश्चित उद्देश्य की पूर्ती के लिए स्वयम प्रगट होते हैं यदि भी उनका कारे स्थल भिन होता है परंतु वे सब पूर्णता एक ही हैं वे सब उस सर्वशक्ती मान परमेश्वर की संचालन शक्ती के अंतरगत एक ही लहर में कारे करते हैं उन्हें प्रतेक के कारे का परस पर ज्ञान रहता है और आविश्यक्ता मुसार वे परस पर पूर्ती भी करते हैं जो निमल निकलित घटना द्वारा स्पष्ट है श्री ठाकुर श्री वी अज ठाकुर बी ए रिवेन्यू विभाग में एक करमचारी थे वे एक समय भुमी मापक दल के साथ कारे करते हुए बैलगाओं के समीप बढ़गाओं नामक ग्राओं में पहुँचे वहाँ उन्होंने एक कानडी संत पुरिश अप्पा के दर्शन कर उनकी चरनवंदना की वे अपने भक्तों को निश्चल दासकरत विचार सागर नामक ग्रंथ जो वेदान्त के विशे में है का भारवार्थ समझा रहे थे जब श्री ठाकर उनसे विदाई लेने लगे तो उन्होंने कहा तुमें इस ग्रंथ का अध्यन अवश्य करना चाहिए और ऐसा करने से तुमारी इच्छाएं पूर्ण हो जाएंगी तथा जब कालांतर में तुम उत्तर दिशा में जाओगे तो सवभाग्य वश्य तुमारी एक महान संथ से भेट होगी जो मार्ग परदर्शन कर तुमारे हिर्दे को शांती और सुख परदान करेंगे बाद में उनका स्थानांतरन जूनर को हो गया जहांकी नाडे घाट पार करके जाना पड़ता था यह घाट अधिक गहरा और पार करने में कठिन था इसलिए उन्हें भैसे के सवारी कर घाट पार करना पड़ा जो उन्हें अधिक असुविधा जनक तथा कष्ट कर प्रतीत हुआ इसके पश्चात उनका स्थानांतरन कल्यान में एक उच्च पद पर हो गया और वहां उनका नाना साहिब चांदोरकर से परिचे हुआ उनके द्वारा उन्हें श्री साइंबाबा के संबंद में बहुत कुछ ग्यात हुआ और उनके दर्शन की तीवर उतकंटा हुई दूसरे दिन ही नाना साहिब श्रीडी के लिए प्रस्थान कर रहे थे उन्होंने श्री ठाकुर से भी अपने साथ चलने का आग्रह किया ठाड़े पहुँचने पर मुकदमे की तारिक आगे के लिए बढ़ गई इसलिए उन्हें नाना साहिब का साथ ना देने पर पश्चाताब हुआ फिर वे श्रीडी पहुचे तब वहां उन्हें ग्यात हुआ कि नाना साहिब पिछले दिनों ही यहां से चले गए हैं वे अपने कुछ मित्रों के साथ जो उन्हें वहीं मिल गए थे श्री साही बाबा के दर्शन को गए उन्होंने बाबा के दर्शन किये और उनके चरण कमलों की अराधना कर अत्यंत हर्शित हुए उन्हें रोमांच हो आया और उनकी आँखों से अश्रू धाराएं प्रवा अध्यात्मिक पत्थ पर चलने के लिए तुम्हें घोर परिश्रम करना पड़ेगा क्योंकि वह अत्यंत कठिन पत्थ है जब श्री ठाकुर ने सारगर्भित शब्द सुने जिनका अर्थ उनके अत्रिक्त और कोई ना जानता था तो उनके हर्ष का पारावार ना रहा और उन को अपने चरण कमलों की शीचल चाया में स्थान दो तब बाबा बोले जो कुछ अप्पा ने कहा वह सत्य था उसका अभ्यास कर उसके अनुसार ही तुम्हें आचरण करना चाहिए व्यर्थ में बैठने से कोई लाब ना होगा जो कुछ तुम पठन करते हो उसको आचरण म अभी तक केबल विचार सागर ग्रंत में सैधान्तिक प्रक्रण ही पड़ा था परंतु उसकी प्रत्यक्ष विवहार प्रणाली तो उन्हें श्रीडी में ही ग्यात हुई एक दूसरी कता भी इस सत्य का और अधिक सक्षक्त प्रमान है ये है श्री अनंत्राव पाटड कर प प्रत्र शीतल हो गए और वे अती प्रसन हुए उन्होंने बाबा के श्री चरण छुए और यथा योग्ये पूजन करने के उपरांत बोले मैंने बहुत कुछ पठन किया वेद वेधांत और उपनिशदों का भी अध्यन किया तथा अन्य पुरान भी श्रण किये फिर भी म प्रंथा वलोकन व्यर्थी है मैंने ऐसा सुना है कि आप केवल अपनी दिश्टी मात्र से और विनोध पूर्ण वच्चनों द्वारा दूसरे के मन को सरलता पूर्वक शांतिय परदान कर देते हैं यही सुनकर मैं भी यहां आया हूँ कृपा कर मुझदास को भी आशिरव जोक ही एक घोडी ने लीद की जिग्यासु सोदागर ने अपनी धोती का एक छोर बिचा कर उसमें लीद के नोगोले रख लिये और इस प्रकार उसके चित्त को शांति प्राप्त हुई शिरी पाटन कर इस कथा का कुछ भी अर्थ ना समझ सके इसलिए उन्हें शिरी गणे दामोदर उप नाम दादा कहल कर से अर्थ समझाने की प्राथना की और पूछा कि बाबा के कहने का अभिप्राय क्या है वे बोले कि जो कुछ बाबा कहते हैं उसे मैं स्वयम भी अच्छी तरह नहीं समझ सकता परंतु उनकी प्रेणा से ही मैं जो कुछ समझ सका हूँ वह तुमसे कहता हूँ घोडी है इश्क्रपा और नो एकत्रित गोले है नव विद्या भक्ती यथा पहला श्रवन दूसरा कीवतन तीसरा नामस्मरण चौथा पाद सेवन पांचवां अर्चन छटा वंदन सात्वां दास्य आठ्वां सक्य नो आत्मनिवेदन ये भक्ती के न अत्यता से कार्य रूप में लाया जाए तो भगवान श्रीहरी अत्यंत परसन होकर भक्त के घर प्रगट हो जाएंगे समस्त साधनाय अर्थात जप तप योगा भ्याज तथा वेदों के पठन पाठन में जब तक भक्ती का संपुट ना हो बिलकुल शुश्की है वेदग् को भी उसी सोदागर के समान ही जान कर और व्यग्रता तथा उत्सुकता पुर्वक सत्ते को खोज कर नोप्रकार की भक्ती को प्राप्त करो तब कहीं तुम्हें द्रणता तथा मानसिक शान्ती प्राप्त होगी दूसरे दिन जब श्री पाटनकर बाबा को प्रणाम करने के लिए गए तो बाबा ने पूछा कि क्या तुमने लीद के नो गोले अकत्रित किये उनने कहा कि मैं अनाश्रित हूँ आपकी कृपा के बिना उन्हें सरलता पुर्वक अकत्रित करना संभव नहीं है बाबा ने उन्हें आश्रिवात दे कर सांतामना दी कि तुम्हें सुक और शान्ती प्राप्त हो जाएगी जिसे सुनकर श्री पाटनकर के हर्ष का पारावार ना रहा अब आगे पढ़ते हैं पंधरपुर के वकील भक्तों के दोश दूर कर उन्हें उचित पत पर ला देने की बाबा की त्रिकालग्यता की एक छोटी सी कथा का वर्णन कर इस अध्याय को समाप्त करेंगे एक समय पंधरपुर से एक वकील श्रीडी आये उन्होंने बाबा के दर्शन कर उन्हें प्रणाम किया तथा कुछ दक्षिना भेट कर भेट देकर एक कोने में बैट कर वारता लाप सुनने लगे बाबा उनकी और देख कर कहने लगे की लोग कितने धूरत हैं जो यहां आकर चरणों पर गिरते और दक्षिना देते हैं परंतु पीठ पीछे गालियां देते रहते हैं कितने आश्चर्य की बात है न यह पगड़ी वकील के सिर पर ठीक बैठी और उन्हें उसे पहननी पड़ी कोई भी इन शब्दों का अर्थ ना समझ सका परंतु वकील साहब इसका गुणा अर्थ समझ गए फिर भी वे सर जुका कर बैठे रही रहे वाडे लोटकर वकील सा है वह केवल चेताम नहीं थी कि मुझे किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए एक समय जब उपनयाधीश श्री नूलकर स्वास्थे लाब करने के लिए पंधरपुर से श्रीडी आकर ठेरे तो बार रूम में उनके संबंध में चर्चा हो रही थी विवाद का विशे था कि जि श्री नूलकर सद्रश्य एक शिक्षित वेक्ति को इस मार्ग का अवलम्मन करना उचित है उस समय श्री नूलकर का और साथ ही साथ श्री साई बाबा का भी बहुत उपहास किया गया मैंने भी इस आलोचना में हाथ बटाया था श्री साई बाबा ने मेरे उसी दूशत आच पर प्रकाश डाला है यह मेरे लिए उपहास नहीं वरन एक उपकार है जो केवल उपदेश है कि मुझे किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए और ना ही दूसरों के कारे में विगन डालना चाहिए शिरडी और पंधरपुर में लगबग 300 मील का अंतर है फिर भी बाबा ने अप की सर्वग्यता के लिए रोडा ना थे वे सबके हिर्दे की गुईया बात जान लेते थे और उनसे कुछ चिपा ना था समीपस्त यहां दूरस्त प्रत्यक वस्तु उनके लिए दान के दिन के प्रकाश के समान प्रकाश्वान थी तथा उनकी सर्वव्यापक दिश्टी से ओजलना थी इस घटना से वकील साहब को शिक्षा मिली कि कभी किसी का छिद्रान्वेशन एवं निंदा नहीं करने चाहिए यह कता केवल वकील साहब के लिए ही नहीं वरन सब के लिए शिक्षा प्रद है श्री साहीं बाबा की महानता कोई ना आख सका और ना ही उनकी अधभ पुरू साइनाथा परनमस्तू शुबं भवतू ओम साइराम